अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अबिए और अपना आपाल प्लै है सूर्यक मेंशनना झालिर। हमाराण, मुर्दिक नंपूर बीमा सेव बार येकू, सेव बाराण श्रीमा गरा ये ओनमा कर दो कर दो दो झाल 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 विया क्यड वाहु हॉप। क्या खी करे लूंज। क्योंद। क्युछिवा लेन क्योंद। क्योंद। क्युछ सकते हैं यहुट और यहांना अच्छा बताओ रिजल्ट कर क्या होगा एक लड़का और एक लड़की शादी के चार दिन हुए हैं और तुम कैसे बाते कर रहे हो इतनी जल्दी भी क्या है मैं तो एक्जाम के बारे में पूछ रही थी मैं बताता हूँ आरे यह देखो यह देखो जोधी मेरे यार ने सारी उनिवर्सिटी में टॉप किया है और तुम भी कुछ कम नहीं तुमें भी बसक्लास मिला है मुझा लिए है और रही खुश्कारी यजी आर्केडिक बनना है ना वह अगिए आर्केड़क मालिक से ने बात किया यह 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 उनका कर्ड आज ही जाकर उनसे मिलना और यह खुश्कारी मुझे बैंक में आकर सुनाना एक थांक्स यार था था बाई दिल से जो बात निकलती है ऐसा रखती है पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है दिपक तुमने अपने दिल से ये सब डिजैन बनाए हैं मगर मुझे खुशी इस बात की है के हर एक डिजैन अपने ये एक अंदाज लिये हुए तुम सपने अच्छे देखते हो पर उन्हें साकार करने के लिए पैसों की जरूरत होती है और पैसे मैं खर्च करूंगा मैं सर मैंने तो सोचा था आपके साथ रहकर कुछ तजर्बा हासिल कर लूँगा आपने तो मेरे सपनों को साकार करने का फैसला कर दिया दीपक, इनसान अगर फैसला ही सही कर ले, तो उसे अपनी मंजिल तक पहुचने में कभी कोई तकलीफ नहीं होती और तुम से मिलने के बाद मैंने ये फैसला कर लिया है, कि इस चैर के हर इलाके में, खन्ना बिल्डर्स की बिल्डिंग होंगी, और उन तमाम बिल्डिंग के डिजाइन, तुम बनाओगी थांक यू सर, हाई मदन, हाई दीपक, बैटो बैटो, अरे यार वो खन्ना से मुलकात होई, अरे मुलकात तो होई यार, मगर मुझे वो बड़े ही अजीब आद मी लगे, अजीब, क्यों क्या हुआ, अरे पहले ही मुलकात में अपनी सारी जमीनों की लिस्ट मेरे सांदे और कहने लगे, जहां जो चाहे बनाओ, और कहा कि जब भी पैसों की ज़रूरत हो, ऑफिस से आखर ले लेना, बलकि मेरे खर्चे के लिए 10,000 रुपे का चेक भी दिया है, इस ही बैंक का है, अरे वा, मुबारक हो मेरे यार, आज़े तुम यही रुखना, मैं अभी चेक कै जी वो अभी आ रहे है, अच्छा, यहले दीपक, तेरे पैसे, थैंक्स यहर, चल वे चलता है, अरे रुख यहर, अभी चाय बोलकर रहा हूं, चाय भी कर जाना है, और दिनुजी, मैं आपकी कैसे वा कर सकता हूं, कसम सपनों की, मैं तो अपनी चेक भूक लेने आया था, आपको सुनके खुशी होगी, को मैंने, एस्टेट एजेंसी का आफिस वाला है, अरे भा, शाय को अभी अपको मेरी ज़रुदत पड़ जाया, यही है मेरा वेरा कार्ड, प्लीज की जब दे का सिंपट, कसम सपनों की, यह रहा मेरा कार्ड, आप मुझे याद कीजए गा, इस शहर में मैं है एक ऐसा एजेंट हूँ जो ग्रहक को अपनी पसंद की चीज दिल्वासेता है अगर आप चाहें तो मैं आगने का ताज महल दिल्ली का लाग किला और हैटरबाद का चार मिनार भी आफ खरी सकते हैं अभी हाली मैंने बकिंग पैलेस का डील करवाय था यहां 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 आप पर्चेज देख लिए यहां पर्चेज देख लिए दरूर्ट देख लिए और काम का भी है कसम इनके सपनों की इनको मद भूलना चाहे ले पर बादन बाबू जो बैठ जाते हैं मनजल तक पहुंचने में बहुत देर रगती है यह दो लाक रुपए हैं जी मेरे आकाउंड में जमा कर बादन जल्दी में हूँ चलता हूं यह आदमी तुछ पे इतना भरोसा करता है यह वरोसा मुझसे ज्यादा अपने आप पर करता है क्योंकि वो जानता है कि उसका साय का माल यह बगरा नहीं कह सकता है जुति जुति जुती जुति क्या मिल गई मिल गई मिल गई मिल गई पाले के बाद और अब अ है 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 मैं आए तेरे भी थे है है बाग में तो चल मैं आए तेरी पीजिद हाँ बाग में तो चल मैं आए तेरी पिजिद बेखिके बात करेंगे भी बाग में तो चल बाग में नहीं है पग में नहीं है जाना वहाँ होगा सारा समाना कैसे सुनाँगा मैं तुझे को दिल का फ्रेम तराना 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 पर्ब को पिचल मैं आई तेरे पिचल हाँ पर्ब को पिचल पर्ब को पिचल मैं आई तेरे पिचल देरे के प्यार देगे अक्यों को मीचे पर्ब को पिचल रास्ते हैं वो अंचाने रास्ते हैं वो अन्जाने हम तो है प्यार के दिवाने कोई लुटे रा न लूटे ये चाहत के खजाने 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 चे दूर नहीं तो चल मैं आए तेरी प्रिदेशा हम दूर नहीं तो चल मैं दूर नहीं तो चल मैं आए तेरी प्रिदेश मैं आये तेरी पीजे भूने चहां ड़ी पुली हम किसे से बहां दूर कहीं पचल ऐसा चहां एक प्यारा हम तब बसाएंगे यारा प्यार ही प्यार करेंगे भूल के ये जग सारा है सारा हो सारा है सारा मैं आये तेरी पीजे क्या वा क्या वा कितना खुबसूरत खर है मेरी खुआश है कि ऐसा ही खुबसूरत खर तुम्हे खरीद कर दो इस घर में तुम्हें कितनी तकलीफ होती होगी न मुझे क्या तकलीफ है अपना हर जखम जमत से छपाती हो इस द्रवाजे में अंदर से गड़ी होती है और वह गड़ी इसलिए होती है कि ऐसे नाज़ुक मौके पर लगा दीश़ा चैनाब बई तो मैं भी कह रहा हूँ गर में एक दर्वाजा होता है उस दर्वाजे के बाहर भी एक कड़ी होती है और उस कड़ी को अंदर आने से पहले बचादिया जाए समझ किया आ इन आसे खहल रख हूँ कर कोछ तू चल मरे साथ अवए तू जानता है निए क्या गुजारता हूं कसीनो है अट करूं अधाया कर दो मेरे लिए यार अ असमझ कल तूando को सो जाए है क्ne से मरे साथ चल एक के ह Sydney पकी किती हम चल रहा हुए आशा भावी ले जारा हुचिए शॉरी हाँ टाटा टाटा भावी रुकाउट के लिए खेद है भाई बढाचिए राटाटाश राटाटाज कर दो मुद्राल को कि का अजब कर दो लुदिया कि कर दो फिया रहता है बहुत है अब है, इनका पैक और इनके हाइचे ब्लाइट और जो पैक और जो पैक आज तो मैं सिर्फ जीतूंगा क्योंकि आज मैं अपने साथ एक लगी मैन लाया हूँ दीपक के पत्ता कोल खोल दो दीपक बाबु खोल दो शायद इसकी अंदेरी किसमत में दीपक चल जए अब एक खोलना आज देखा अरे आशा तुमने इस घोंचु को अपना भाई बना कर मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान कर दिया है वह कैसे वह ऐसे कि हम हजारों के बीच मैं इसे गाली दे कर तो बुला सकता हूं अब एस साले इदर आख मैं अंदर आसकता हूं कैसे है मदन बाबु आरे शक्ति बाबु आप बैठें नमसे बाबु नमसे बाबु जी मैं दस पंदा दिन के लिए लंडन जा रहा हूं जी यह 25 रुपय हैं जो मैं फिक्स रिपॉजिट करवाना चाहता था अब तीन दिन के लिए आपका बैंक बं करना चाहिए आप ये 25 रुपय पांच साल के लिए एफटी करवा दिए वो तो हो जाएंगे मगर कहीं आपको बीच में जरूर्य पड़ गई तो हां ऐसा है तो फिर आप अपने नाम से जमा करवा दिजिए मेरे नाम पर हां देखिए पांच साल के बाद तो हमें उतना ही मिलने वाला है जितना बैंक अमें देगी अची तो फिर आपके नाम पर हो या मेरे अंपर हो है ठीक यार बदन इस पैसे से तू ना कोई बिजनेस शुरू कर दे अब ना बाबा ना देख भाया उस बिजनेस में कहीं अगर घाटा हो गया तो या आदमी तो मुझे ठिशिंग गोली से बढ़ा देगा नहीं मैं जबर्दसी की मुसीबत नहीं मोल लेना चाहिए तेरी किस्वत मे आती हू जटी है हुआ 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 है हुआ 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 है अगर है तो खरीद लीजिए और अगर नई भी है तो इरादा बना लेजिए क्योंकि आज कर इस बंगले का वालिक बहुत परिशान रहता है अगर आपको खरीदा है तो दो दिमें ले ले लिए ने तो मैं किसी और को दिलवा दूगा बस सारे एक राक पड़े हैं डे नाइट देर रनिंग आफ्टर मी वैसे ही मैं आपको दिलवा राता है आप हमारे बैंक के मदन बाबी के दोस हैं अगर बाबी के लिए तो दुगा देर रहे हैं नहीं दीपक नहीं किसी और की अमानत में तुझे कैसे सॉम सकता हूं अरे बगले शक्ती सिंग ने खुदी तु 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 चाहे तो उसका पैसा बिजनस पे लगा दे अगर इसका मुतलब यह थोड़ी ना है कि मैं उसका पैसा कहीं भी लगा दूं कैसी बच्चों जैसी बाते कर रहे हैं आप इपक यह पैसा कोई खलतका में लगाने के लिए थोड़े ही मांग रहा है एक अच्छी जगा अगर सस्ते में मिल रही है तो इसमें हर जी क्या है और जमीन के भाव दिन बढ़ते ही जा रहे हैं अरे भगवान ना करे अगर हम पांस साल में इतना पैसा नहीं कमा सके तो उसी बंगलों को बैचकर हम शक्ति सिंग का पैसा चुका देंगे अरे सोच क्या रहे हैं फॉरण बंगला खरीद लीजिए ना बाबा ना मुझे नहीं खरीदना कोई बंगला बंगला यह सारे पैसे में तुम्हारे भाई को दे देता हूँ अब उससे वह बले बंगला खरीदे या अग लागा डाले मुझे उससे कोई लेना देता नहीं लेकिन एक बात गौर से सुन लेना दी पक यह शक्ति सिंग बड़ा खतरनाग आदमी है इसके पैसे वक्त पर मिल जाने चाहिए हां अरे मिल जाएंगे मिल जाएंगे आप जिनता मत कीजिए अरे मुझे तो इस बात की खुशी है कि अब मेरे भाई को मिल जाएगा उसकी ख है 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 ला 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 ला, हुम हुम, हुआ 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 हु हुआ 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 है दिल में मुहाबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब जैसे छुपी मैं तुछ में सरूं जैसे के मन पी में रोगनी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी हाँ ये जिन्दगी मौसम ये दिल कश अताओं का है मौसम ये दिल कश अताओं का है मंदर ये तेरी वफाओं का है अंदर सफेला लगे तेरा प्यार पूछो ना इसमें है कितना परार तू मेरी सांसों की है शायरी कितनी हसी है ये जिन्दगी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी आ ये जिन्दगी कितनी है प्याओं कितनी है ही ही जाला लाला तू मेरी चाहत का एहसास है तू मेरी चाहत का एहसास है मेरी नजर की हसी प्यास है है कार तेरा यू दिल में प्यास मंदिर में जैसे जले है डिया मैं इश्क हूँ और तू आश्ते मैं इश्क हूँ और तू आश्ते कितनी हसी है ये जिन्दगी हो ऐसे चुपी मैं तुछ में सदू जैसे के मन्सी में रौ दिरी दिल में मुहाबत की बेखुदे कितनी हसी है ये जिन्दगी दिल में मुहाबत की बेखुदे कितनी हसी है ये जिन्दगी जिन्दगी कितनी है जिन्दगी में आए जिन्दग जिन्दगी अगर याप तिरा बोच में आया थे तो कुछ खाने के लिए मंगा लिए अरे जाएगा कहा यार यही कही बटा धारू फीरा होगा हाँ जाएगा तू फिकर मत कर हाँ आने की बड़ी फिकर पड़ी रहती तुझे इसक्यूज भी अरे अंपे शाराव के दुल्की में किसी और के मंगले में तो नहीं गुद गया भाई जी बंगणा तो आप ही का था मगर मगर आप मैने खरीद लिया आप कहता है बंगला मेरा है और फिर किस से खरीद लिया आपने जी आपके बेटे से जो पाभी पैदा ही जी याप क्या रहे वह जो तुम सुन रहा हो बहुत मैंने शादी नी किया तक तो मेरा बेटा क्या जा है वगर उस एजेट दीनू ने उस आदमी को आपका बेटा केकर मिलवाय था आपके उस एजेंट दीन दयालू दीनू की बात तो नहीं कर रहे है जो कोई भी खाली बंगला देखकर वाच्मन को पटा लेता है और फिर बंगले को बेच देता है यह जो आप तस्वीर देख रहे हैं इस बंगले के असली मालिक थे इनकी पिटाजी बड़े देवता आदमी थे कारवार में नुक्सान हो जाने की वज़े से इनको दिल का दौरा पड़ा और इनका सुर्गवास हो गया उनकी आत्मा की शांती के लिए यह बंगले को इसलिए सस्ता बिचना चाहते हैं ताकि उनका करदा अदा हो सकी करता है आप अग्वार नहीं पड़ते हैं आपका वो दीनू ऐसे कई बंगले बेचने के अपराद में फरार है पुलीस उसे धून रही है हस क्या बिचाद कि देखो दिपक जो कुछ होना था हो चुका अब तुम उसी के बारे में सोचते रहोगे तो जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाओगे मदन यार तू तो ऐसे कह रहे जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो अरे पगले पूरे 22 लाग का सवाल है 22 लाग का जो मैं जिन्दगी भर नहीं कंग करें नाव फाीज दिन के लिए आख कमादasion इतने पैसे इती जल्दी कमाना यास तो कोई गलत काम करके प्र बहूंट करके या बिल्किल सही करके अदुरे लेकिन तुम्हारे पास तो यह पैसा कि अंदर कुछ अखल डालिए मैं बैंक जा रहा हूं जी है अगर आज आप मुझे बैठने को नहीं भी कहते ना तब भी मैं बैठ यादा मदन बादो बताई जी अगर हम बैंक में कुछ रुपिया फिक्स डिपॉल्ट करवाएं तो उसका 75% हम जब भी चाहे तो बैंक हमें आपकोर्स थैंक गॉर्ड इजद बच गई क्यों सर क्या बात है मुझे माबू हमारे करोड़ों का सौधा जबान पर आज मैंने 20 लाग रुपिय के एक बील कर लिए और इत्वाक से कहीं से भी कोई भी पैसाने की उमीर नहीं है और आज मैं दिल्ली जा रहा हूं ने तो मै 25 लाग रुपिया मैंने फिक्स रिपॉजिट करवाया था लाग उसमें से 20 लाग रुपिया आप निकल वा लिजीगा मैं आख ले जाओंगा ओके बाई अब क्या होगा है तो मैं सोच रहा हूं अगर मंडे तक शक्ति सिंग को पैसे नहीं मिले तो वो ना जाने क्या कर बेठें विचार मंदन तो हमारी वज़े से मुसीबत में फंस गया यह सब मेरी वज़े से हुआ है तुमने मुझे अच्छा घर देने के चकर में यह मुसीबत मोल ले ली है अब मैं ही तुम लोगों को इस मुसीबत से बाहर निकालूगी तुम तो कैसे मैं डारी से पचीस लाख रुपए मांग लूगी नहीं जोती अगर तुमने ऐसा किया तो मैं अपनी नजरों से गिर जाऊँगा तीपक जरह यह तो सूचो कि पैसों का इंतिजाम करना भी तो ज़रूरी है वो तो है जोती है काम करते हैं तुम जल्दी से तयार हो जाओ किसमत आजमाते हैं हो सकता है भगवान हमें कामयाब कर दे उठो जोती उठो जल्दी चलो अँड़ मौणे गे मौथ हैं इस शेहर की हर एक रानी प्रकाश किन पहलू में रहाचा और यह तीसरा पत्ता भी रानी है फिर भी यह बाजी मैं तुम्हें देता है मैं यहां खेरत लेने नहीं आया हूँ मैंने भी बराबर का पैसे लगाया है अफसोस तो इसी बात का है कि बाजी मैंने अपने बराबर वाले के साथ नहीं लगाई तुम्हें तो हार के डर से ही फसीना आ गिया और मुझे तुम जैसे चिछोरे आदमी का पैसा नहीं चाहिए ये काउंटर उठा लो मैं कोई बिखारी नहीं हूँ जो बगर पते देखे काउंटर उठा लो कि ये सर्ट काउंटर कैश कराके आपस में बढ़ काश बाबू ये तो लाकूर काउंटर है जानता मगर इसमें इसके भी पैसे हैं अगर मैंने इस तमाद किया तो अफसोस हो नंबर नाइट? येट! अवड़ कर दो अवड़ लो येट! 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 ये वहाएव जेट। याद, येट! थाज हुआ जजा बाद दो अाजने के लादग को दो जोड़ी का लाद़ सबस्यां प्रकाश बेटे ये पेपर्स अंकल तैल अंकल ये पेपर्स, फाइल, चेकबुक्स, दिन भर आप मुझे इन में उल्चाय रखते हैं, शाम को अपना दिल भिलाने यहाँ आता हूं, आप मेरा पीछा यहाँ भी नहीं छोड़ते हैं, बेटे ये तो अच्छा हुआ कि मुझे अच्छाय याद आगया, कल सुभाई ये कॉर्ट मे देने है, तस बजे, और आप के सुभाई तो बारा बजे से पहले होती नहीं है ओकेए और इसको लिए ओकेए, थेंक्यू येज, येज, येज और ओकेए हुआ गजए प्रेड़ भ्रेड़ प्लेड़ प्लेड़ कर दो कर दो कर दो है आपको कोई ड्रेस पसंद करने की क्या सश अर्ण होता है आप तो कुछ भी पहन लेजिये उसी की शोब सब्दू defect yeah hi hi वाव ही प्याव कर सकते हैं कर सकते हैं ही जली को ही आμα जो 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 झाई जुरिदा जुरिदा नहीं जो, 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 जो. तर है, जो. अब क्या होगा दीपक हम तो सारे पैसे हार गए तुम्हारे पास कितने रुपए है वही जो तुमने पचीस हजार दिये जब सब कुछ हार ही चुके तो एक आखरी बाजी खेल कर देखते है शायद तक्दीर हमें कामियाब कर दे चलो तक्दीर हमें पीपर डुम zakष भीन यह यह गढ़ब तक्दीर हमें कामि Israeli अगर झाल local channel यह ! Oh no! झाई! मुझे प्रकाश कहते हैं मैं दीपक, इस मैं वाइप जोती क्या संगम है दीपक, जोती और प्रकाश जी? जी हाँ, दीपक बाबु मैंने जिन्दगी में कभी हार नहीं मानें और आज इत्तफाक से मैं कई बाजी हार चुका हूँ अगर जोती जी मेरे लिए खेलें तो मुझे पुरी उमीद है के मेरी हार जीत में बदग जाएगी कहीं आपको मेरी बात बुरी तो नहीं लगी अगर लगी तो नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं सोच रहा था अगर ये हार गई तो क्या होगा यहीं ना आप फिकर मत किजिए ये इल्जाम मैं इन पर नहीं आने दूँकर ये सोच लोगा कि मेरा एक हेलिकाप्टर क्रैश होगा चलिए ओके प्लीज एक्स्क्यूज मी एक्स्क्यूज मी कामाड़ी और नाओ कामाड़ी वे इल्जाव कामाड़ी अप्सक्यूज कामाड़ी आफर हुआ प्सक्रणव ऑ微चल जोती जी आपने खेल क्यों बंद कर दिया अगर में लखी होती तो ये बाजी ना हरते इन्होंने तो इसी बाजी जीत रखी है जिसके सामने आदमी अपनी जिन्दगी भी हार जाय तो कम है क्यों डीपक जी हां इसलिए तो मैंने अपनी सारी जिन्दगी इनके नाम कर दी है तो फिर हो जैए एक बाजी देखिये जोती जी में या नहीं चाहता कि आपके दिल में के आप अनलगी हैं वड़ी उसे हैं ओके उस टेबल कर बज़ाज लग के काउंडर लिया प्लीज आपको जो नमबर सबसे रपसंद हो लगा देजे यह सब यह सब लगा देजे प्रकाश बेटे तुम भी बड़े भुलकड अत्मी तुम्हें याद नहीं है कितने लेगों को तुमने पार्टी में बुलाया था आज सब इंतलार कर रहे हैं तुम्हारा जो आज चुके हैं कि अगर दीपक और जयोती प्रकाश के जनम दिन में साथ रहें तो महफिल की रौनक बढ़ जाएगी तो आज आपका बर्दे है जी विशियो वेरी हापी बर्दे हापी बर्से आपका ये दोफा भरी में मिलेगा तब भी कबूल करूंगा देखिए हम तो ऐसे ही चले आए ना कोई तयारी ना आपके लिए को ये तयारी में कितना वक्त लगता है दीपक बाबू इस सर्थ इन्हें इनके कमरे तक पहुंचा दो जी आई हूँ तीपक हम तो सब कुछ हार गए अब क्या होगा अरे बाबा मैं हूँ क्यों फिकर करती हो हाँ रिलाक्स बिटे प्रकाश बेटे ने जोती बिटिया के लिए ये बढ़िया तोफा बिजवाया है और वो शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं तुम दोनों का नीचे जी पहुंचते हैं ओके ओके बिलकुल बॉइ प्रकाश ने तुम्हारे लिए तोफा बेजा है अरे खोलो खोलो इसे मैं इससे नहीं पहनूँगी क्या पागल होगी हो जब हमने उसकी दावत कबूल कर ली तो इस ड्रेस का क्या है फटा फट तयार हो जाओ प्रकाश इंतजार करता होगा ही ही प्रकाश पाबू वाँ जब आप जुआ खेलते तो पके जुआरी नजर आते जब आप म्यूजिक बजाते तो कला के पुजारी नजर आते समझ में नहीं आता आपको किस नाम से पुकारा जाए पीपक बापू यही तो प्रकाश बेटे की खासियत है के जो भी इससे मिलता है इसे कोई नया नाम दे देता है कोई इसे परवाना कहता है तो कोई मस्ताना और कोई दीवाना कोई जाए प्रकाश सुखते है ही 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 आहा दीवाना तो कह दिया दीवान की समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आशी की समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया पागल है दिल मेरी हता नहीं कब प्यार हो गया बना नहीं मेरे दर्दे दिल की कोई दवा नहीं फिर भी किसी से कोई गिला नहीं पावारा तो कह दिया पावारा तो कह दिया पावारगी समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी हा तूने सनम मेरी कभी आशिकी समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया ही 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 ला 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 है काश कोई मेरा सनम निले किस मेहर बागी नगरे खरम निले राहों में उसकी पल के पिछाओं में सारी दुनिया को भिलाओं में मस्ताना तो कह दिया पर बेखुजी ही समझी नहीं तुने सनम मेरी कभी आश की समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया आपकी कहानी सुनकर मुझे आपके दोस्मादन पर रहे मारा है वह बेचार आपकी महुबत की खातिर मुसीबत ने फजिया उसी की वज़े से तो मैं भी परिशान हूँ मुझे ताज्युक तो इस बात का है कि इस खुदगर्ज दौर में मदन जैसे जजबाती लोग जिन्दा करें जहां हर चीज विकाऊ है प्रकाश बाबु आपका इनजरिया बिलकुल गलत है के दुनिया में हर चीज पिकाऊ होती है पीपक बाबु लगता है आपने दुनिया देखी ही नहीं पीपक बाबु सत्युग में माए फक्र से अपने बच्चों को दूद पिलाया करती थी कल्यूग में हर चीज बिकने लगी है तो माएं भी बाजार से दूद खरीद कर अपने बच्चों को पिलाती है फिर उसी बच्चे के लिए स्कूल का एड्मीशन खरीदना पड़ता है उसकी पढ़ाई के लिए टीचर का वक्त खरीदना पड़ता है और जब वो जवान होकर डिगरी हासिल कर ले तो उसके लिए नौकरी खरीदनी पड़ती है इस दौर में सब कुछ बिकता है दीपक बाबू सब कुछ बिकता है अगर आप भी अपनी मजबूरी सुना कर किसी से पैसे मांगने जाएंगे तो वो भी आपकी कोई ना कोई चीज खरीदने की कोशिश जरूर करेगा प्रकाश बाबू अगर मिर पस ऐसी कोई भी चीज होती जिसे मैं बेच सकता तो भगवान की सौगंध मदन और आशा के लिए जरूर बेच देता है दीपक बाबू आपके पास है मैं आपको 25 लाख रुपए दूँगा अगर आप अपनी बीवी की एक रात मुझे बेच दें तो चिलाओ मत खुद गर्ज इंसान चिलाओ मत तुम्हें एक रात अपनी बीवी से जुदा रहने को तयार नहीं अरे सोचो उस मासूम बेगुना मदन के बारे में सोचो अगर उसे कुछ हो गया तो उसकी पत्नी को पूरी जिन्दगी उसकी जुदाई में गुजारनी पड़ेगी अगर हर जगा से मायूस हो जाओ तो दुकांदार बनकर इस खरीतार के पास आजाओ तीपक उस बगवास के बारे में जितना सोचोगे टेंशन बड़ेगा वो एक हादसा था जिसे भूलाना कि अकलमंदी है कैसे भूल जाओ जोती कैसे भूल जाओ कि हालात ते मुझे इतना मजपूर कर दिया था कि उसकी बखवास सुनकर भी खामोश रहा हाँ बखवास का जवाब नहीं दिया जाता अब तुम सारी बातों को भूल कर आराम से सोचाओ दिपक को तो पैसो की कोई चिंता ही नहीं है वो तो रात भर जोती के साथ गुंता रहा अगली यह भी तो हो सकता है कि वो दोनों मिलकर पैसो का इंतिजाम कर रहे हैं मैं सोच रही हूँ भगवान ना करे अगर कहीं पैसो का इंतिजाम नहीं हुआ तो क्या होगा होगा क्या मुझे जायर खालेना पड़ेगा अपनी बद्नामी और शक्ति सिंग के जुम का सामना मैं नहीं कर सकता दिपक अपनी जमीन बेच क्यों नहीं देता भाया दिपक चार मेने के बाद तो तहीं जमीन का मालक होगा और आज ही सोदा करना गया सिर्जी ये जमीन 80 सालों से आपके पास पड़ी है मैं चाहता हूँ कि आगे भी ये आप भी के पास रहे अरे भाया ये फैसला करने का अगभी तो तन्हे चार मेने के बाद होगा पर सेट जी अगर मुझे पैसे कल तक नहीं मिले तो अनर्थ हो जागा सेट जी तन्हे पचीस लाग रुपे के जुरूद है ना जी हाँ इबे काम कर मैं तन्हें पचीस लाग जूँ तु आपनी जिमीन सदा के लिए मारे नाम कर दे ठीक है सेट जी अरे मनीम जी जाओ उसे ठाणे के नपीसे लेख आओ ले भाया साइन कर दे लिखा पड़ी मारा वकील कर लेगा अरे तहां आत रोखागा तो मैं मनीम न रोख जूँगा चाल तसकत कर साइन कर साइन है है शाबास ले भाया गिर ले पुरे पचीस लाग है सेट जी ठीक होंगे है जा भाया जाए भाया जड़ा बांदोड़ चलना अरे साब एक प्राउब्लम हो गया आज जल्दी जल्दी में मैं अपना लेसन घर भुला है अगर किसी पुलिस वाले ने रोका तो खामखा आपको तकलीफ होगी और वैसे मेरा गर रास्ते में है अगर आप कहें तो मैं अपना लेसन ले लो ठीक है ले लो, मगर ज्यादा वक्त लगा लो अगर ज्यादा वक्त लगा लो अगर मैं अभी आया अरे चंदु काणिया मेरी टेक्सी पे कलोंडा बैठा है चिकना है उसके पास एक बैग है लगता है बहुत बारी है अभे तू भिकर मत कर अभी हलका कर देती है चलो आय अहाँ आय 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 आइ आय आय पाल! भई? पलें पड़ें सेज़ पड़ें पर्पा यहाजकता राख परने के इत्स नहहें आजा परने परने पर अख आब परने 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 उर परने दवाइ! इप खरेंग! चलो बकानिया, जदी चलो जदी बढ़ो इतनी देर कहां लगा दी? मैं कितना परिशान हो रहे थी ये क्या हुआ? तुम फिकर मत करो अगर मदन के पैसों का इंतजाम न हुआ तो हमारी परिशानी हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी सब ठीक हो जाएगा अच्छे मुखा दो लोग खाना खा लेते हैं मुझे भूक नहीं है, तुम खालो तुम खालो चती अरे आश्या दीदी, आपने जोदी को गहीं देखे हैं? हाँ, वो मुझे कहकर गई थी, कि मैं तुम्हें बता दूँ, वो अपने डेडी के पास गई है डेडी के पास? अगर हालात से तंग आकर, दरमदास की बेटी आई है तो मैं उसके वापसी की कीमत 25 लाख पी देने के लिए तयार हूँ लेकिन अगर दीपक की पत्नी आई है, तो उसके लिए इस घर में कोई जगा नहीं है तैरी, आपकी बेटी में तो इतनी हिम्मत थी, कि वो आपकी करोडों की ज़्यादा ठुकडा कर चली गई थी अगर वक्त के हाथों मजबूर होकर, इस वक्त दीपक की पत्नी आपके पास आई है दीपक की पत्नी, हमें अगर अपनी बेटी का सुहाग बचाना होता तो हम अपी सारी जयदाद कुरबान कर देते लेकिन हमारी नज़रों में दीपक की कोई आइमत नहीं, अगर उसकी पत्नी का सुहाग बचर रहा है नहीं धरमदास से नहीं, मैं एक भारतिय नारी हूँ और अपना सुहाग बचानी के लिए कुछ भी कर सकती हूँ For your information, Mr. Dharmdaas, तुम्हारे बहुत से बैंकों में से एक बैंक ये भी है चोती कहाँ है? कहाँ है? ये पता करना तुम्हारा फर्ज है बेवकूफ लड़की अपने गुस्से में, पुझे बहुत बड़ा चालेंज करके चले गई इससे पहले कि वो अपने पागलपन में औरत की मान मर्यादा भूल जाए, जाके ढूंड़ो उसे देखो वह का है, जाके ढूंड़ो चचा यह देयाल चाचा यहां क्यों आए थे? आरे यार यह 25 लाग रुपर जो तुने भीज़वाय थे वही देने आए थे 25 लाग? मैंने? क्यों क्या बात? जोती जोती प्रकाश का है? जी वो अभी टेरिस की तरब गये हैं उनके साथ कोई जोती नाम की लड़की थी? नाम तो मुझे मुझे मौलूम नहीं, हाँ एक लड़की उनके साथ जरूर गई है जोती जोती नाई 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 लुटा को एए कर दो दो पर दो अपर अगान दोगो कर दो कर दो तो कि अजय को अगर कर दो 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 खो जो उब खो आपके हुसन को और हसीन बनाने के लिए अंदर सारा सामान मौजूद है आप तयार हो करा चाहिए मैं आपका इंतिजार कर रहा हूँ की दो और हासर के लिए आपका सामा मौजूद आपके लिए हो की आपके ंपके लिए अंदर सामा म कर दो कर दो कर दो कर दो आप बटन लगाना भूल गई है जोती जी एक बात बताईए आप यहाँ खुद आई है या इसमें दीपक की भी रजामंदी है रकाश बाबो दुकानदार मिटने के लिए तयार था अगर अपना सामान बेचने को नहीं सामान से उजटती हुई दुकान देखी नहीं गई इसलिए खुद खरीदार के पास चली आई रकाश बाबो औरत की मांग में सिर्फ एक चुटकी सिंदूर भरा जाता है मगर उसमें बोज कितना ज्यादा होता है उसका एहसास मुझे आज ही हुआ है भगवान शायद मेरे सुहा को जाटना चाहता था मगर मैं उसे बचाने के लिए खुद उजटने चली आए जोती जी जब सब कुछ भगवान की मर्जी से होता है तो हम दोनों भी अपनी तक्दीर का फैसला भगवान पर छोड़ देते हैं अगर हेड आया तो आप जैसे आएं थी वैसी वापस चली जाएंगी और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाहता हूँ तीपा के जोती जोती मेरका तीपा के जोती जोती मेरका तीपा के जोती मेरका यजाना पर वही हूँ मेरे इज़त का, मेरे महबबत का, मेरे अर्मानों का गातल, गातल तो कोई आ रहे, ये खून, ये खून तुम्हारे होटों पे कैसे लग जा जोती, मिटा दो, मिटा दो, मिटा दो इसे, मिटा दो, कोई ये दुनिया वाले ना समझ बैठे के, के तुम गोनेगार हैं, देखो आशाप, तुम चिंता मत करना, सब कुस ठीक हो जाएगा, और वैसे भी आम लुक जाए रहे ना, अच्छा, ये ये चुट्टी की दर्खवास में दीपक को दे आता हूं, वो बैंक में दे आएगा, तुम समान बर लो, के जी, मदन भैया, आप? भावी, सुबह सुबह टेलेग्राम आ गया कि आशा की डड़ी की तभिया अच्छाना खराब हो गई है, हम लोग दोनों बैंगलोर जा रहे हैं, आप ये अप्लिकेशन दीपक को दे दीजिए, वो बैंक में दे आएगा, तीपक, मदन भैया और आशा बैंगलोर जा रहे हैं, ये अप्लिकेशन दी है बैंक में देने के लिए, मैं उनसे मिलकर अभी आती हूँ, तुम तो कहीं भी अपनी मर्जी से चली जाती हो, तो फिर मदन के घर जाने के लिए मुझ से कहने की क्या जूरूत है, हाँ? तीपक बाबू, तुम मुझे देखकर चौंक है न, हर आदमी अपने जमीर से मिलकर इसी तरह चौंकता है, तुम कहना क्या चाहते हो, यही कि जो तुमने अभी जोती को तंस किया, क्या इसका हक है तुम्हें, तो क्या करूं, उसकी पूजा करूं, क्या उसकी आर्थी उतारूं? हाँ, अगर आज जोती ना होती, तो तुम भी जहर खाकर मर चुके होते हैं, अर्य मर गया होता तो अच्छा होता, कम से कम यह दिन तो देखना न पड़ता, और तुम्हारी वज़े से जो दिन जोती को उसके बारे में सोचे कभी जोती ने जो कुछ भी किया सिर्फ तुम्हारे ले किया अगर तुम्हारी नजर में पापी जोती है तो मेरी नजर में इस पाप के जिम्मदार तुम हो पापी तुम हो तुम हो दीपक पापी तुम हो नए कि अ कि अ कि अ कि अ कि रूप और है कि अ अ अ हुआ है कि अ अ अ हुआ है कि दॉप जोती तुमने हाथों से ज्यादा गालों पर आटा लगा रखंग है हां ना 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 यह लो चाए तीपक मेरे गाल पर कुछ लगा है क्या मेरे दोनों हाथ में कप है ज़रा साफ कर दो न यह दाग तो साफ हो जाएगा मगर वो दाग जो तुम लगा कर आई हो उसे दुनिया की कोई भी ताकत साफ नहीं कर सकती है हाँ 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 इतनी रात को यह सब करना क्या तुम्हें अच्छा लगता है अच्छा तो मुझे तुम्हारा किसी और के साथ रहना भी लगता मगर तुम रहकर आई हो रहकर आई हो तुम और उस पर हमद यह कि मेरी आखों में आखेट डाल कर बात भी कर लेती है क्यों हिमत इसलिए है दीपक क्योंकि मैं जानती हूं मैंने कोई बाप नहीं किया बाप नहीं किया तो क्या उस दिन तुम्हारा पुजारी प्रकाश अपनी इस जोती देवी को किसी मंदर ले गया था है ताकि वह जाकर 25 लाक रुपए अपनी देवी के चेड़नों में कि हालाद मुझे जरूरत की डोर से बांध कर ऐसी मंदर पर ले गए जहां पहुंच कर मैं अपना सुहाग बचा सकी तीपक यहां से गई भी तुम्हारी पत्नी थी और आई भी तुम्हारी पत्नी धन्यो जोती देवी धन्यो आपने समुन्द में डुपकी तो लगाए मगर केली नहीं होई जोती बच्टिया प्रकाष नहीं बेदे थे तुमली यह जोती बथार नहीं तो वह बत्वेद साय देवी जोती प्रकाष नहीं पेपस बहें तुमली तुमली अच्छा बीटी अब हम चलते हैं आपके प्रकाश पाबू इस वक्त तो वह होटेल टिंग में होंगे ओके बाहा हुआ प्रकाश तुमने मुझे घर खरीद के देने की हिमत कैसे की जोती जी आपको तो ऐसे गुसा आरा है जैसे मैंने अपको घर नहीं बहुत बड़ी गाली दे दी तुम अपने आपको समझने क्या हो गुस्से में आपका जितना दिमा खराब है उससे कहीं ज्यादे तो आपने शरीफ आपिंगे कपड़े खराब कर दिया आपको जो कुछ पुछने बहार चल के पूछिए एक्स्यूस मी आपको चुछ पुछने बाहर चल के पूछिए एक्स्यूस मी आपको क्योंकि बगएर कपड़ों के सिर्फ आप प्रकाश बाबू आप अपनी हद से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं जियोती जी मेरे ख्याल से उस रात को हम दोनों ने अपनी अपनी हदों का अंदाजा लगा लिया था मेरी खुशियों को तो उस रात के अंदेरे निगल गए और आपका ये बंगला मेरे बसे बसाए घर को जार देगा प्रकाश बाबू वो घर मेरे लिए किसी मंदर से कम नहीं है क्योंकि उसमें मेरा पती मेरा भगवाल रहता है और एक बात कान खोल कर सुन लीजिए आपका दिया हुआ बड़े से बड़ा बंगला मेरी नजर में जेल की काल कोट रही है जिसमें रहकर मैं घुट-घुट कर मरना अभी पासन नहीं करूंगी जोती जी उस रात के कीमत देना मेरी हवस्त ही मगर अब जो भी मैं आपको देना चाहता हूं वो सिर्फ एक दोस्त का दिया हुआ तोफा है जिसमें कोई लालच नहीं आपकी दोस्ती मेरे पती को मेरे साथ दुश्मनी करने पर मजबूर कर सकती है पेटर होगा आप हमारी जिए जिन्दगी में आने की कोशिश ना करें हालात ने मुझे मजबूर कर दिया मगर इतना कमजोर नहीं किया कि तुम्हें अपनी आखों के सामने सब कुछ करता हुआ देखकर बिखा मश्रम दीपक मेरे ख्याल से मैं ऐसा कोई काम नहीं किया है जिस पर तुम्हें गुसा आए जिस औरत की आख का पानी मर जाता है न वो तुम्हारे ही अंदाज में बात करती है अरे तुम्हें तो उसी दिन घर से बाहर निकाल देना चाहिए था जब तुम प्रकाश के मिस्तर पर सो कराई थी तीपक इससे पहले कि शक की चिंगारी जुवाला मुखी बनकर हमारे हसते खेलते घर को जला डाले तुम ज़रा ठंडे देमाग से मेरी पूरी बात तो सुनो क्या सुनाओगी तुम हां क्या सुनाओगी अपनी छूटी मन घड़क कहानिया सच्चाई क्या है मैं तुम्हें बताता हूं मैं सच्चाई यह है कि मेरे पास उजड़ा हुआ मकान है और प्रकाश के पास अलिशान बंग ले कि मेरे बदन से तुम्हें पसीने की बदबू कामने लगी है कि अगर मैं कुछ देर तुम्हारे साथ रहे गई तो मेरा दिमाग फट जाएगा बेटर यही है कि मैं तुम से दूर चली जाओ अरे मैं भी तो यही कहता हूं कि चली जाओ चली जाओ इस घार से क्योंकि यहां पर हर चीज शस्क्री जरूर है मगर तुम्हारी तरह किसी की जूटन नहीं तीपक मैं जा रही हूँ मगर जाते जाते बात बताना चाहती हूँ गारी बंगल और मखमली बिस्तर देखकर उनकी नियत खराब होती है जिन्होंने ये सब देखा नहों और मैं तो ये सब कुछ सिर्फ तुम्हारे लिए बहुत पहले छोड़ कर आई थी हां कोई दिल ना किसी से लगाए हां कोई दिल ना किसी से लगाए कि रोग बुरा इश्के दा कि रोग बुरा इश्के दा हो कोई दिल ना किसी से लगाए कि रोग ठाई ना किसी से लगाए कि कि रुरा बुराए बुराए कि रुराए उपरवाले ने जब एक दिन फूल और कलिया बाटे थे उपरवाले ने जब एक दिन फूल और कलिया बाटे थे इश्क की जॉल मैं देखा को बस काटे ही काटे थे बस काटे ही काटे थे उलकी दिल की जो आग लगाए उलकी दिल की जो आग लगाए तारी दिल में जल जाए के रोग बुरा इश्के दा किलो मुरा इश्के दा हो कोई दिल ना किसी हिसे लगाए हाँ कोई दिल ना किसी हिसे लगाए गुट मैं तक को कहना ये प्रजेक्ट रिपोर्ट फाइनल करके मुझे कल सुबा दिखाए एक बात काँ सर क्या ये क्या बात है सर फैक्टिक लिए जो जमीन आज मैं देखने गया था उसकी डील जोती जी कर रही है जोती मैं कुछ सम्झा नहीं सर वो एक महिने से किसी स्टेट एजेंट के नौकरी कर रही है सुना है उनकी दीपक बाबु से कुछ एनबन हो गई है ठीक है तुम जाओ ओके सर जोती को काम करने की क्या जुरूरत थी जिंदगी की जुरूरते पूरी करने के लिए पैसा चाहिए और पैसा हासल करने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है मैंने तो सिर्फ नौकरी की है लोगों को ये कभी मालूम नहीं होगा कि मैं सेध धरंदास की बेटी हूँ और मैं आपसे वादा करती हूँ कि मर भी गए तो आपके नाम का बोज अपने साथ नहीं रखोंगी मेरा ख्याल है अब आप बेफिकर घर जास दखते हैं तीवक बिल्दिंग्स तो मैंने बहुत बनाई और लोगों ने पसंद भी बहुत की लेकिन मुझे खुशी उस दिन होगी जब मैं अपनी MG रोड की जमीन पर एक प्रेम नगर बनाऊगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस प्रेम नगर का डिजाइन तुमसे अच्छा कोई नहीं बना सकता जी मैं पूरी कोशिश करूँगा सर और जान दो दिपक उसकी बुनियाद उसकी दिवारे उसकी च्छत उसकी फर्ष किसकी बनेगी जी सर उसकी बुनियाद प्यार की च्छत खयालों की दिवारे विश्वास की और फर्ष वफाका होगा बाखो बाखो बई बाद ही पक मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मेरा सपना ज़रूर पूरा करोगे All the best कोशिश यही होनी चाहिए कि हम जिस ग्रहक को घर दिलाएं उसमें पानी हवा या रोशनी की तकलीफ ना हो और एक बात घर में सबसे ज्यादा ज़रूरी है घर वाली आप यहाँ जी हाँ मुझे पता चला कि घरों को अबाद करने की सब सची जगा यही है तो मैं भागता हुआ यहाँ चला आए आप मेरा घर अबात कर देंगी ना देखिए आपको जो भी बात करनी है आफिस में जाकर हमारे बॉस से कीजिए ठीक है अगर आप हर काम अपने बॉस के कहने से ही करती है तो मैं उनसे जाके मिल लेता हूँ बाई मिल जाएगा और ठीक वैसा ही मिल जाएगा जैसा आप चाहें लेकिन एक बात समझ में नहीं आई आपके तो इतने सारे बंगले खाली पड़े है फिर आपको नए घर की क्या जरूज पड़ गई जरूरत ही मुझे आपके पास तक खीच के लिए आई है अब आप जल्दी से अपनी वो इजन्ट को बुला लीजिए क्या नाम है उसका हाँ जयोती और आप उसे मेरे साथ भेज दीजिए ताकि मेरी सारी जरूरतें पूरी हो जाएं जी मैंने उसे यहीं बुलाया है जयोती अभी आती होगी जीजिए बुलाया है ताकि भीजिए ताकि भीजिए चल्दी परोगी करी लड्रान meUN मैंने आपको कई घर देखा है अगर आपको पसंद नहीं आए आखिर आपको कैसा घर चाहिए जिसमें घर वाली हो जी मेरा मतलब है कि बड़े घर के सामने छोटा ना लगे और छोटे घर के सामने बड़ा ना लगे जोबड़े के सामने महल ना लगे और महल के सामने जोबड़ा ना लगे और जिसे मैं देखूं तो बस देखता ही रे जाओं मिस्टर प्रकाश मैं ची तरह जानती हूं कि जी हां और मैं अपनी ड्यूटी साड़े पांच बजे तक निभाती हूं और मेरा नसीब अच्छा है कि अब साड़े पांच बज चुके हैं मेरी ड्यूटी खातम गुडबाई कर जा दे तक निभाता है जा पांच बजये कि अबस्ता है कि अबसे कि ही अच्छा आड़ствен बजये हैं मेरी दोलीटिंग te तक लुड़े पांच बज़े पांच नहीं अबसा थान आ दोना रहा हैं मेरी अच्छा एटा पांच मुझे अगर मालूम हो था कि मुझे आपके पास आना है तो वे कभी नहीं आती मुझे मालूम था इसलिए मैंने तुम्होरे बॉस को अपना नाम बताने से मना किया था प्रकाश बाबू या तो आप मेरा पीछा छोड़ दीजे नहीं तो मैं ये नौकरी छोड़ दूँगी जोती जी ये फैसला भी मैं आप पीछोड़ देता हूँ आप जैसा चाहेंगी वैसा ही होगा मगर मेरी एक शर्त है खबराये मत सिर्फ पांच मिनट के लिए आराम से बैठ कर मेरी बात सुन देजी है जोती जी इंसान पैदायस से लेके मरते दम तक ही बहुत मतलबी होता है वो हमेशा उसी के पास रहना चाहता है जिसके पास उसे सुकून मिले देखिये ना चोटा बच्चा हमेशा अपनी मा के पास रहना पसंद करता है थोड़ा बड़ा होने के बाद अपने बाप के पास रहना पसंद करता है फिर कुशन बाद अपने दोस्तों के साथ फिर बीवी बच्चों के साथ और जब उसे एसास होता है कि उपर वाले का बुलावा कभी भी आ सकता है तो वो पूजा पाट के बाहने भगवान के पास रिना पसंद करता है चोती जी मेरी गलती सिर्फ ये है कि मैंने अपनी पसंद की हर चीज़ को हमेशा खरीदा है मगर उस रात आपसे मिलकर ऐसा लगा कि मजबूरी से तंगा कर आप तूट तो सकती हैं मगर बिक नहीं सकती उसी वक्त मैंने ये फैसला कर लिया कि अगर आप किसी से दोस्ती रखूंगा तो वो सिर्फ आप होंगी घबराए मत मेरी इस दोस्ती से कोई लालच नहीं सिर्फ वो पसंद है जो इंसान की फित्रत है ये हाथ बुरे तो हो सकते हैं मगर इतने गंदे नहीं कि दोस्ती के काविल ना बन सके अरे सर हाई दीपक कैसे हो भाई बस ठीक हो सर भाई तुमने प्रेम नगर कॉलोनी तो बहुत खुबसूरत बनाई है सर जिस चीज के साथ प्रेम जुड़ा हो तो खुबसूरत तो बनेगी ही भाई ये बात तो तुमने सही कहिए लेकिन उसे खुबसूरत बनाने में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ है तुम्हें जान के खुशी होगी के मैंने उसमें 25% शेयर तुम्हारा भी रखा है अरे थैंक यू सर थैंक यू अच्छा मैं चलता हूँ कॉल आफिस में मिलेंगे टेक केर बाई इस खुशी का क्या फैदा जब तेरा साथ ही ने रहा आपको मिसस दीपक कहूँ या मिसस प्रकाश मिस्टर दीपक ये जगा इसी बातें करने की नहीं है मिस्टर प्रकाश मैं आपसे नहीं जोती से बात कर रहा हूँ मैं इस वक्त तुम्हारी कोई बात सुनना नहीं चाहती जो सौरत को सिक्कों की खनक सुनने की आदत पढ़ जाए वो किसी और की बात कैसे सुनेगी प्रकाश चलो यहां से अरे जाती करो अभी तो मैं लोगों से तुम्हारा तार्रफ कराऊंगा तीपक प्रकाश क्या होगी है थे वेल अंकल आप जोती को घर पहुंचाईए मैं में समालता हूँ आप बेटी आप मेरे साथ आप चलो आप पचास जार एक पचास हजार दो पचास हजार तीन हाथों साहबानों आप लोगोंने बहुत सारी चीजें खरीदी हैं अब आप इस खुबसूरत नाया मूर्ती की कीमत लगाईए इसकी बोले की शुरुआत होती है असी हजार से असी हजार असी हजार नब्बे हजार एक लाख एक लाख एक एक लाख दो एक लाख दस हजार एक लाख दस जार एक साइबानों चीजे चाहें जितनी भी खरिद ली जाएं मगर उनको रखने के लिए एक चीज की जरूत पड़ती है वो है घर लगता इस घर से तुम्हारा गैरा संबंध है पक्दीर ने इस घर से कभी मेरा संबंध होने नहीं दिया हां तो साइबानों इस खुब सूर्थ आलिशांत मकान की बोली की चुरूत होती है 12 लाग से बरां लाग 15 लाग 15 लाग 15 लाग 11 20 लाग 20 लाग 13 लाग दो और 20 लाग 20 लाख अ अिस घर को इस कीमत पर कोई दिवाना ही खरीच सकता है प्चासलाग एक प्चासलाग दो प्चासलाग ती इस घर को खरीदा तो मैंने है मगर इसकी माल किन वो है कर दो मैंने है कर दो मैंने है हे हे, ला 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 ला, हम हम, हो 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 हो, ला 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 कि यह तुमने मेरी लिए खरीदा है सिंदगी में एक ही तमन्ना थी कि यह घर तुम्हें तौफे में दू रेम अगर कॉलनी बना कर चो 75 लाख रपए मुझे कमिशन के मिले तो उसमें से एक घर तुम्हें ले दिया 25 लाख रपए प्रकाश के घर भी बज़वा दिया हाँ कंष अआरे कंषब कंषब कंषव कंषब आपने मुझे यहां किसलिए बुलाया बुलाने की तो खास बजा है आप आराम से बैठिये वक्त आने पर सब कुछ बता दूगा जोती तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैं हार परदाश नहीं कर सकता और आज तुम्हें यहां बुलाने की सिर्फ एक ही वज़े है कि उस रात की हार को चीत में बदल दूँ अब कहना क्या जाते हैं कहना कहना सिर्फ इतना चाहता हूं कि उस रात को दीपक की पत्नी मेरे पास आई थी और वापस गई थी दीपक की पत्नी आ जाई है यहां दीपक की पत्नी मगर वापस जाएगी प्रकाश की महभूबा उस रात को यह सोचकर मैंने तुम्हें छोड़ दिया था कि मजबूरी में नहीं जिस दिन यह बदन महबत से मेरे पास आएगा अपना लूँगा मगर ये मेरी बेवकूफी थी ज्योती देवी बेवकूफी तुम तो दीपक की महभत में कैद हो और जब तक मैं इस शरीर को हासल नहीं करनूँगा तब तक तुम उसकी कैद से बाहर नहीं आ सकती प्रकाश बाबू उस दिन एक पत्नी अपना सुहाग बचाने के लिए मजबूर हो गए थी मगर आज दीपक की पत्नी अपनी इजद बचाने के लिए आपसे तो क्या सारी दुनिया से ठक्रा सकती है जोती देवी भूल कर भी ये गलती ना करना क्योंकि प्रकाश से जो भी चीज टक्राती है तूट जाती है हालात में उस रात मुझे जरूर तोड़ दिया था मगर अब तुम मेरे साय को भी नहीं चूँ सकते क्योंकि मेरे पती ने तुम्हारे पैसे दे दिये हैं पैसे तो दे दी मगर उन पैसों का प्याँज मैं तुम्हारे शरीर को हासल करके ही वस्ल करूंगा करें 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 कि उस रात ये तुम्हारी जिन्दगी बचाने के लिए मेरे पास आई थी और मैंने इसे छोड़ दिया अगर तुम में हिम्मत है तो आज इससे बचलो कमीने तुने हमारी खुश्यां चीन ली मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा तुम्हें मेरी कसम जोती तुम्हें इस कमीने को बचाने चाती हो इससे नहीं अपना सुहाग बचाना चाती हूँ अगर तुमने इससे मार दिया तो तुम्हें भी सजा हो जाएगी मैं तुमसे दूर रहकर तो जी सकती हूँ अगर तुमसे जुदा होकर नहीं चलो चलो दीबग अरे प्रकाश बेटे ये सब तुमने क्या क्या अगर मुझे मानूम होता कि तुम ये ड्रामा करने वाले हो तो तुम्हारे कहने पर मैं दीपक को यहां कभी न लाता अगर आप दीपक को यहां न लाते और मैं ये ड्रामा ना करता तो उन दोनों का मिलन कभी नहीं होता मगर उन दोनों को मिलाने के लिए तुम्हें अपने आपको उनकी नदरों में गिराने की क्या तरूरत थी तैल अंकल राम की कदर तो सिर्फ सत्यूग में हुआ करती थी अगर कल्यूग में वो पैदा भी हो जाएं तो उन पर कोई यकिन नहीं करेगा मैं जब तक राम बना रहा वो दोनों चुदई में तड़पते रहे हाज मेरावन बना तो वो दोनों कितने खुश हैं तुम्हारे जीने का अंदाज मेरी समझ में तो आया नहीं अगर तुम्हीं यही सब कुछ करना था तो फिर उस रात की प्यमत दे कर जोती को बनाने क्या जरूरत थी तैल अंकल मैंने हमेशा हसीन जिसम खरीते हैं उस रात जब जोती मेरे करीब आई तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे सामने एक जिन्दा लाश खड़ी है और लाशों से खेलना प्रकाश की आदत नहीं उस रात को ये सोच कर मैंने जोती को वापस कर दिया कि मैं उसे मौहबत से हासल करूंगा मगर मगर वो मेरी गलत फहिमी थी दयाल अंकल तीपक दिल है और जोती उसकी धड़कन कि उन दोनों को कोई चुदा नहीं कर सकता क्या ये वही प्रकाश बोल रहा है जिसने जिन्दगी भर कभी अपनी हार बर्दाश नहीं थी हाँ दयाल अंकल आज आपका प्रकाश हार गया मगर इस हार में जीत से ज्यादा मजा आया मुझे खुशी तो इस बात की है कि मैंने जिन्दगी में हर चीज का सौधा तो किया है मगर खोड़े सिकों से नहीं मुझे खुशी तो किया है अगर है डाया तो आप जैसे आई थी वैसी वापस चली जाएंगे और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाहता हूँ प्रकाश तुमने मेरे सुहाक की रूप में जो अपनी दोसी का तुफा दिया है मैं जीते जी तुम्हारी दोसी को नहीं भुला सकती परिष्टे आसमान पर ही रहा करते हैं करता है करता है